Hello viewers, welcome to Madhulika classes. तो आज हम स्टार्ट करेंगे सेवेंथ क्लास का फोर्थ चैप्टर जो है हीट। तो हमने थर्ड चैप्टर में पढ़ा था woollen clothes are made from animal fibres और वो उससे हमें वार्मनेस मिलती है, इसीलिए हम उसे विंटर्स में पहनते हैं। ठीक है, तो इस चैप्टर में हम इसी तरह के और अलग अलग फिनोमिनास पढ़ेंगे, अलग अलग चीज़ों के बारे में जानेंगे, हॉटनेस कोल्डनेस को कैसे डिफ़ाइन करते हैं, अलग अलग थर्मामीटर्स देखेंगे और और भी बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले ये आपको टेबल दिया हुआ है 4.1। इसमें आपको क्या करना है, ये ऑब्जेक्ट्स दिए हुए हैं, उनको आपको बताना है कि कूल है या हॉट है। ठीक है, इस अब देखिए कोई भी ऑब्जेक्ट को आप टच करके ही बता पाते हैं ना कि गर्म है या ठंडा है, लेकिन हमेशा आपका सेंस ऑफ टच रिलायबल नहीं होता है। ठीक है, तो इसके लिए हम ये प्रूव करने के लिए हम ये एक्टिविटी करेंगे। इसमें आपको थ्री कंटेनर्स लेना है, ए बी सी। इसमें एक में कोल्ड वाटर डालना है, एक में हॉट वाटर डालना है और इसमें मिक्स करके पानी डालना है। ठीक है, एक हाथ आपको इसमें डालना है कोल्ड में, दूसरा हाथ आपको हॉट वाले पानी में डालना है। दो तीन मिनट के बाद आपको दोनों हाथ इस वाले कंटेनर में डालना है। तो आप नहीं बता पाएंगे कि थर्ड जो सी नंबर वाला कंटेनर है क्या उसमें कौन सा किस तरह का पानी है, ठंडा है या गर्म है। ठीक है, hence we can say that जो हमारा सेंस ऑफ टच है that is not very reliable. तो जो रिलायबल मेजर है हॉटनेस ऑफ एन ऑब्जेक्ट का वो है बेटा टेम्परेचर। ठीक है, और टेम्परेचर को मेजर किससे करते हैं, उस डिवाइस को बोलते हैं थर्मामीटर। तो थर्मामीटर से हम टेम्परेचर मेजर करते हैं। अब देखिए हम थर्मामीटर के बारे में जानते हैं, तो सबसे पहले हम देखेंगे क्लिनिकल थर्मामीटर के बारे में। तो जो हमारे घर में होता है ना थर्मामीटर, वो उसे बोलते हैं क्लिनिकल थर्मामीटर। वो जब हमें फ़ीवर होता है तो हमारे घर में या जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो हमारे टंग के नीचे एक थर्मामीटर रख के वो हमारा बॉडी टेम्परेचर नापते हैं ना, उसी को क्लिनिकल थर्मामीटर बोलते हैं। उसका जो रेंज होता है वो होता है थर्टी फाइव डिग्री सेल्सियस से फोर्टी टू डिग्री सेल्सियस तक। ठीक है, और जो ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर होता है, नॉर्मल ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर, वो है थर्टी सेवन डिग्री सेल्सियस। ये जो डिग्री सेल्सियस है बेटा वो क्या है, वो यूनिट है टेम्परेचर की। हमेशा जब भी आप टेम्परेचर लिखते हैं तो डिग्री सेल्सियस ज़रूर लिखिएगा, अदरवाइज़ किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने क्या लिखा है। ठीक है, चलिए तो अब हम देख लेते हैं क्लिनिकल थर्मामीटर कैसा होता है। उसमें एक लॉन्ग सी नैरो सी ट्यूब होती है, एक यहाँ पे बल्ब होता है। ठीक है, जब हम ह्यूमन बॉडी टेम्परेचर देख रहे होते हैं तो इस बल्ब में से मर्करी निकल के इस तरह से उसी नैरो ट्यूब में मूव होती है। वो जिससे इसमें आपको दिख रहा है ना शाइनी सा ऐसे बीच में, वही है मर्करी। ठीक है ना, चलिए यहाँ देखिए लिखा हुआ है clinical thermometer consist of long narrow uniform glass tube. It has a bulb at one end. This bulb contains mercury. Outside the bulb a small shining thread of mercury can be seen. अगर नहीं दिखता है तो आप उसे थोड़ा सा टिल्ट करेंगे तो आपको दिख जाएगा। Clinical thermometer reads temperature from 35 degree Celsius to 42 degree Celsius. ठीक है, अब कैसे हम थर्मामीटर को रीड करते हैं, तो आपको थर्मामीटर जो दिया हुआ है उसमें बड़े-बड़े जो लाइंस हैं उनका पहले नोट करना है। मान लीजिए 34, 35 दिया हुआ है, अब बीच में कितने डिविजन्स हैं वो आप देख लीजिए। अगर मान लीजिए 5 डिविजन्स हैं जैसे इसमें, तो एक डिवीजन हो जाएगा point two degree Celsius measure करने के लिए। ठीक है, तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है first note the temperature difference indicated between the two bigger marks, also note the number of divisions shown by smaller marks between these marks. ठीक है, suppose the bigger mark read 1 degree and there are 5 divisions between them, then one small division can be read as 0.2 degree Celsius. ठीक है, जब भी आप थर्मामीटर को यूज़ करते हैं या यूज़ करने के बाद हमेशा आपको उसको एंटीसेप्टिक सोल्यूशन से वॉश करना है। ठीक है, और फिर उसके बाद उसको अच्छे से होल्ड करके देखिए कि क्या जो मरकरी है उसका लेवल 35 डिग्री सेल्सियस के नीचे है या नहीं। अगर नहीं है तो उसको थोड़ा सा झटका दीजिए, जर्क दीजिए, it will come back to 35 degree Celsius temperature. उसके बाद फिर अपने टंग के नीचे उस बल्ब को रखना है, थर्मामीटर के बल्ब को रखना है और एक मिनट के बाद आप टेम्परेचर नोट कर सकते हैं। जो हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर होता है वो 37 डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है, इसी तरह से आपको अपने 10 फ्रेंड्स के भी टेम्परेचर नोट करना है और उनको टेबल पॉइंट फोर पॉइंट टू में लिखना है। तो अब आप देखेंगे कि सबका बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस नहीं था, because सबका नहीं होता है। ठीक है, actually we call normal temperature is the average body temperature of large number of healthy persons. ठीक है ना, तो इसमें घबराने की बात नहीं है अगर आपका थोड़ा बहुत टेम्परेचर ऊपर नीचे है तो। ठीक है, तो देखो क्लिनिकल थर्मामीटर जो होता है वो डिज़ाइन किया हुआ होता है सिर्फ ह्यूमन बॉडी का टेम्परेचर मेजर करने के लिए, उससे कोई और टेम्परेचर मेजर नहीं करते हैं। आप बॉइलिंग वाटर का टेम्परेचर मत मेजर कीजिएगा, अदरवाइज़ वो थर्मामीटर ब्रेक हो जाएगा, उसके अंदर मर्करी होता है, मर्करी बहुत ही टॉक्सिक सब्सटेंस है, it is very harmful for you. ठीक है ना, यहाँ देखिए क्वेश्चन में लिखा हुआ भी है। ठीक है, अब देखिए क्या है, हम बाकी और भी चीज़ों को कैसे मेजर करते हैं उसके लिए होता है बेटा लेबोरेटरी थर्मामीटर। इस तरह का होता है हमारा लेबोरेटरी थर्मामीटर, इतना बड़ा सा। इसका क्या रेंज होता है आपको बता देती हूँ। इसका रेंज होता है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेके hundred and ten degree Celsius तक। ठीक है, माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से हंड्रेड एंड टेन डिग्री सेल्सियस तक इसका रेंज होता है। इससे हम कोई भी ऑब्जेक्ट का टेम्परेचर नाप सकते हैं।
जो आपको वेदर रिपोर्ट्स में मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर्स लिखे हुए रहते हैं ना कि इस जगह का मैक्सिमम टेम्परेचर इतना, मिनिमम टेम्परेचर इतना, उसको मेजर करने के लिए मैक्सिमम मिनिमम थर्मामीटर होता है, ठीक है। अब देखिए क्लिनिकल थर्मामीटर में और लेबोरेटरी थर्मामीटर में बहुत डिफरेंसेस भी होते हैं, ठीक है। तो हम उसके, उसको जानने से पहले हमने एक एक्टिविटी करनी है। आप लेबोरेटरी थर्मामीटर को एक टैप वाटर में डिप करके रखिए, फिर उसका जो है देखेंगे आपकी मर्करी का लेवल बढ़ रहा है, ठीक है। जब वो मर्करी का लेवल रुक जाए एक जगह पे तो आपको तुरंत टेम्परेचर नोट कर लेना है उसको मग से बाहर निकालने से पहले ही। जैसे ही आप उसको मग से बाहर निकालेंगे आप देखेंगे कि जो उसका मर्करी का लेवल है वो वापस पहुंच गया नीचे, ठीक है। अब देखिए इसी तरह 4.5 एक्टिविटी भी करनी है। इसमें आपको गर्म पानी लेना है और फिर सेम सेम तरीके से इस मग इसको डिप करके ही आपको उसका टेम्परेचर नोट करना है। जैसे ही आप उसको बाहर निकालेंगे उसका मर्करी का लेवल वापस चला जाता है। लेकिन ऐसा क्लिनिकल थर्मामीटर में तो नहीं होता है, है ना। क्यों नहीं होता है बताएं? क्योंकि हमारा जो क्लिनिकल थर्मामीटर में होता है वो होता है, ये देखिए किंक होता है, ठीक है। किंक क्या करता है, it prevents mercury level from falling on its own, ठीक है। इसीलिए हम क्लिनिकल थर्मामीटर को जर्क दे के, झटका दे के हम उसका मर्करी का लेवल नीचे ले जाते हैं, ठीक है। अब देखिए आपने हो सकता है क्लिनिकल थर्मामीटर ना देखा हो तो आपने डिजिटल थर्मामीटर तो ज़रूर देखा होगा, ठीक है। क्योंकि मर्करी का यूसेज है क्लिनिकल थर्मामीटर में और मर्करी बहुत टॉक्सिक सब्सटेंस है, इसीलिए अब डिजिटल थर्मामीटर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा क्लिनिकल थर्मामीटर, लेबोरेटरी थर्मामीटर्स के बारे में। अब हम पढ़ेंगे ट्रांसफ़र ऑफ हीट के बारे में। आपने देखा होगा जब भी आप कोई बर्तन फ्लेम पे रखते हैं तो वो बर्तन गर्म हो जाता है, उसके बाद जब उसको फ्लेम से हटा देते हैं तो वो धीरे धीरे ठंडा हो जाता है, ठीक है। अब ऐसा कैसे होता है? क्योंकि हमारा जो हीट है ना वो हमेशा हॉटर से कोल्डर ऑब्जेक्ट की तरफ ही मूव करता है, हॉट से कोल्डर की तरफ जाता है, ठीक है। ये होता है डायरेक्शन ऑफ हीट फ्लो, ठीक है ना। ये आपको याद रखना है, ठीक। चलिए अब हम क्या करेंगे, एक एक्टिविटी करेंगे। ये जो एक्टिविटी है 4.6 उसको करेंगे। इस तरह से आपको एक सेटअप रखना है। ये हमारा एक मेटल का रॉड है, इसमें हमने वैक्स चिपका के रखा हुआ है इक्विडिस्टेंट पे, ठीक है। इस तरह से जब हम उसके एक एंड को हीट करेंगे तो हम देखेंगे सबसे पहले यहाँ वाला जो वैक्स है वो पिघल के गिर जाएगा, फिर थोड़ी देर बाद यहाँ वाला वैक्स गिरेगा, फिर थोड़ी देर बाद यहाँ वाला वैक्स गिरेगा। इस तरह से वैक्स गिर जाएंगे, ठीक है। इससे हमें ये पता चलता है कि जो हमारा हीट है वो ट्रांसफ़र हो रहा है एक हॉटर एंड से दूसरे कोल्डर एंड की तरफ। इस तरह के हीट ट्रांसफ़र को बोलते हैं कंडक्शन, ठीक है। The process by which heat is transfer from one hotter end to the colder end of an object is known as conduction. तो कंडक्शन मेनली सॉलिड्स में होता है, ठीक है। और अब हम क्या करेंगे, एक एक्टिविटी करेंगे, उसमें आपको अलग-अलग तरह के आर्टिकल्स लेने हैं, जैसे कि स्टील का spoon, plastic scale, pencil divider etcetera. उसका एक एंड आपको गर्म पानी में डिप करके थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद फिर आप उसके दूसरे एंड को टच करके देखिए कि वो गर्म हुआ या नहीं। ठीक है, तो जो मटेरियल गर्म हो जाएगा उसको इसमें लिखना है, इस टेबल में लिखना है। जो मटेरियल गर्म हो जाएगा वो, और जो मटेरियल गर्म हुआ उसको हाँ या ना लिखना है। ठीक है ना। अब देखिए, तो इससे, इस एक्टिविटी से आपको क्या पता चलेगा कि क्या कंडक्टर है, कौन से इंसुलेटर्स हैं। अब कंडक्टर क्या होता है, जो मटेरियल गर्म हो जाएगा वो कंडक्टर है, जो मटेरियल गर्म नहीं हुआ वो इंसुलेटर्स है। The materials which allows heat to pass through them easily are known as conductors of heat. Example है एल्यूमिनियम, आयरन, कॉपर एट्सेट्रा। ठीक है, जो material which do not allow heat to pass through them easily are poor conductor of heat, जो कि प्लास्टिक है, वुड है। ठीक है, पुअर कंडक्टर्स को हम इंसुलेटर्स भी बोलते हैं। ठीक है, एयर और water poor conductor of heat होता है, ये हीट को अलाउ नहीं करता है इधर उधर जाने के लिए। हम्म, अब देखिए हमको क्या करना है, एक्टिविटी 4.8 करनी है। इसमें आपको क्या करना है, इस तरह से एक राउंड सा फ्लास्क लेना है और उसमें पोटेशियम परमैंगनेट यहाँ पे रख देना है, क्रिस्टल उसका। ठीक है, उसके बाद जब आप गर्म करेंगे फिर आप इसको ऑब्ज़र्व कीजिए किस तरह से पोटेशियम परमैंगनेट का कलर आपको दिखेगा ऊपर नीचे होता हुआ। ठीक है, इससे आपको पता चलेगा कि वाटर में दूसरी तरह का हीट ट्रांसफ़र होता है, उसको बोलते हैं कन्वेक्शन। तो इसमें क्या होता है, जो वाटर यहाँ पर है वो पहले हीट होगा, वो ऊपर जाएगा और जो साइड्स में ठंडा वाटर है वो इसकी जगह ले लेगा। इस तरह से पूरा सर्कल होता रहता है और हीट ट्रांसफ़र होती रहती है जब तक कि पूरा का पूरा पानी गर्म नहीं हो जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखिए पूरा लिखा हुआ है। When water is heated, the warm water, the warm, the water near the flame gets hot. Hot water rises up. The cold water from the sides move down towards the source of heat. This water also gets hot and rises up. ठीक है, उसके बाद फिर से again the water from the sides move down. This process continues till the whole water gets heated and this mode of heat transfer is known as convection. तो कन्वेक्शन कहाँ होता है? कन्वेक्शन वाटर में और एयर में होता है। एयर में भी होता है। Yes, the air near the heat source gets hot and rises up, the air from the sides come to take its place. ठीक है, अब आपको एक एक्टिविटी करनी है, उसमें आपको क्या करना है, इस तरह से आपको एक कैंडल बर्न करके उसके ऊपर अपना एक हाथ रखना है, एक साइड में रखना है। ठीक है, तो आप देखेंगे कि क्योंकि कन्वेक्शन हो रहा है इसीलिए आपका ये वाला हाथ बहुत जल्दी गर्म होता है और ये साइड वाला हाथ बाद में गर्म होता है, होगा लेकिन टाइम लगेगा। ठीक है ना।
तो इस तरह से ये हो गया हमारा heat transfer by convection in air. अब देखिए क्या होता है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फिनोमिना है sea breeze and land breeze. तो ये होता है बेटा कोस्टल एरियाज़ में होता है। क्या है, ड्यूरिंग डे टाइम लैंड जो है गर्म हो जाती है, ठीक है, गर्म होगी तो हीट, हीट होगा, एयर हीट होगा, एयर हीट हो जाता है तो ऊपर चला जाता है। तो जो सी से ना ठंडी ठंडी एयर है वो लैंड की एयर को रिप्लेस कर देती है, क्योंकि सी से एयर आ रही है ठंडी वाली, इसीलिए इसको बोलते हैं सी ब्रीज़, ठीक है ना। सिमिलरली जो नाइट टाइम में क्या होगा, उल्टा हो जाता है, इसका पूरा रिवर्स हो जाता है, क्योंकि लैंड जितनी जल्दी गर्म हुआ उतनी ही जल्दी ठंडी हो जाएगी, और जो वाटर है जितना देर में गर्म हुआ है उतना ही स्लोली वो ठंडा होता है। तो जब ये गर्म है तो इसका गर्म एयर को वापस राइज अप हो जाता है एंड लैंड से ठंडी हवा इस सी के एयर को रिप्लेस करती है, इसीलिए इसको बोलते हैं लैंड ब्रीज़, ठीक है। तो जो ठंडी एयर रिप्लेस कर रही है उसी के नाम पे रखते हैं। तो डे में होता है सी ब्रीज़, नाइट में होता है लैंड ब्रीज़। इसी डे में सी ब्रीज़ की वजह से ही जो कोस्टल एरियाज़ में बिल्डिंग्स होते हैं उनकी जो विंडोज़ होती हैं वो सी साइड फेसिंग होती हैं, ठीक है, ताकि हमें ठंडी ठंडी हवा मिलती रहे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है the people living in coastal areas experience an interesting phenomena during day. The land gets heated faster than the water. The air over the land becomes hotter and rises up. The cooler air from the sea rushes in towards the land to take its place. The warm air from the land moves towards the sea to complete the cycle. The air from the sea is called sea breeze. To receive the cooler air, sea breeze, the windows of the houses in colder areas, uh, coastal areas are made to face the sea. At night it is exactly the reverse. The water cools down more slowly than the land, so the cool air from the land moves towards the sea. This is called land breeze. ठीक है, ये हो गया हमारा sea breeze and land breeze. अब देखिए जो सन है वो तो बहुत दूर है, ठीक है, लेकिन सन में जब हम आ, नीचे आ, बाहर जाते हैं तो हमें गर्मी लगती है। ऐसा क्यों होता है? अब देखिए सन और अर्थ के बीच में बहुत स्पेस है and there is no medium also, है ना। स्पेस में एयर तो है नहीं, तो मीडियम भी नहीं है, तो कन्वेक्शन तो हो नहीं सकता, ना कंडक्शन हो सकता है, तो कैसे हमारे पास हीट आती है? तो इस तरह से जो हीट ट्रांसफ़र होती है उसको वो अलग प्रोसेस होता है, वो होता है radiation. The transfer of heat by radiation does not require any medium, ठीक है, ये मीडियम के प्रेजेंस या एब्सेंस में दोनों में हो सकती है।
जो हम रूम हीटर के सामने बैठते हैं तो हमें जो गर्म, गर्मी लगने लगती है वो भी रेडिएशन की वजह से होती है। जितनी भी हॉट बॉडीज़ हैं वो रेडिएट करती रहती हैं हीट, ठीक है, और वो जिस ऑब्जेक्ट में पड़ती है थोड़ा सा वो हीट रिफ्लेक्ट होता है, थोड़ा सा एब्जॉर्ब होता है और थोड़ा सा ट्रांसमिट हो जाता है, ठीक है। लेकिन उस ऑब्जेक्ट का जिस पे वो हीट पड़ रही है उस ऑब्जेक्ट का थोड़ा सा टेम्परेचर इंक्रीज़ ज़रूर होता है क्योंकि हीट एब्जॉर्ब हुई है, ठीक है। इसीलिए जब हम सन, सन में जाते हैं गर्मियों में तो हम बोलते हैं अम्ब्रेला यूज़ करने के लिए, सो that थोड़ा जो भी उस पर सनलाइट पड़े वो रिफ्लेक्ट हो, उसकी गर्मी रिफ्लेक्ट हो, थोड़ी सी एब्जॉर्ब हो तो उस अम्ब्रेला में ही रहे, हमारे पे ना आए, ठीक है ना। अब चलिए हम क्यों अलग-अलग तरह के कपड़े पहनते हैं ठंडी और गर्मी में, इसके बारे में जान लेते हैं। हम मोस्टली क्या करते हैं, समर्स में हम लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं एंड विंटर्स में हम डार्क कलर के कपड़े पहनते हैं। तो ये हम जानते हैं कि एक्टिविटी से, इस एक्टिविटी में आपको क्या करना है, आपको दो बर्तन लेने हैं, एक को ब्लैक पेंट करना है, दूसरे को वाइट पेंट करना है, दोनों में पानी भर के आपको सनलाइट में रख देना है फॉर एन आवर। उसके बाद फिर आप चेक कीजिए कौन सा पानी ज़्यादा गर्म हुआ है। आप देखेंगे ये वाला गर्म हो ज़्यादा होगा और ये वाला कम गर्म होगा, ठीक है। इसी तरह से आपको क्या करना है, इसमें गर्म पानी भर के रख देना है, ठीक है, और फिर थोड़ी देर बाद आपको ऑब्ज़र्व करना है कि क्या हुआ, ठीक है। इस एक्टिविटी से आपको क्या पता चलता है, इस एक्टिविटी से हमें ये पता चला कि जो हमारे ये जो हमारा जो डार्क कलर होता है ये एब्जॉर्ब करती है हीट को, और जो लाइट कलर का बर्तन है वो रिफ्लेक्ट करता है, ज़्यादा हीट को एब्जॉर्ब कम करता है। इसीलिए हम गर्मियों में क्या करते हैं, लाइट कलर के कपड़े पहनते हैं ताकि हीट कम एब्जॉर्ब हो, रिफ्लेक्ट ज़्यादा हो, हमें गर्मी ना लगे। और ठंड में हम डार्क कलर के कपड़े इसीलिए प्रेफर करते हैं क्योंकि डार्क कलर के कपड़े हीट को एब्जॉर्ब करते हैं। ये देखिए, dark surface absorb more heat and therefore we feel comfortable with dark coloured clothes in winter. Light coloured clothes reflect most of the heat that falls on them, therefore we feel more comfortable wearing them in summer. समझ गए आप? अब देखिए वुलन क्लोथ्स आपको गर्म कैसे रखते हैं ये देख लेते हैं। तो वुलन क्लोथ्स क्या करते हैं, वो पुअर कंडक्ट, वूल जो है वो पुअर कंडक्टर ऑफ हीट है, और उसमें जो एयर होते हैं ना, वूल फाइबर्स के बीच में एयर ट्रैप्ड होते हैं, एयर प्रिवेंट करता है जो हमारी बॉडी की हीट है वो कोल्ड सराउंडिंग में जाने से, इसीलिए हमें गर्म लगता है। यहाँ देखिए पूरा लिखा हुआ है, in winters we use woollen clothes, wool is a poor conductor of heat, moreover there is air trapped in between the wool fibers, this prevent, this air prevents the, uh, flow of heat from our body to the cold surroundings, so we feel warm.
ठीक है, अब बताइए आप एक थिक ब्लैंकेट लेंगे या फिर टू थिन ब्लैंकेट्स लेंगे इन विंटर्स, ठीक है, क्यों? क्योंकि टू थिन ब्लैंकेट्स के बीच में एयर रहेगा, ठीक है, तो इससे ज़्यादा गर्मी रहेगी देन वन थिक ब्लैंकेट, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया हमारा चैप्टर कंप्लीट। और हमने ये कीवर्ड्स भी देख लेते हैं, Celsius scale, conduction, conductor, convection, insulator, land breeze, radiation, sea breeze, temperature, thermometer, हमने ये सब देख लिया हुआ है। अगर आपको कुछ डाउट है तो प्लीज़ आप वीडियो को दोबारा से देख लीजिए, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.